SWAGATAM दोस्तों। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे venus यानी कि Shukra अगर आपके कुंडली के पाँचवें स्थान पे आता है तो किस तरह के फल या परिणाम देता है। दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं या आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। दोस्तों venus हमारी कुंडली में एक शुभ प्लैनेट होता है और venus हमारी कुंडली में रिप्रेजेंट करता है ब्यूटी को, पैशन को, आर्ट को। तो दोस्तों पहले तो venus represent करता है आपके गुड लुक को, आपके पर्सनालिटी को, आपके इनर पर्सनालिटी को करता है venus represent. साथ ही venus represent करता है आपके आर्ट को, आपके टैलेंट को, आपके पैशन को, जो आप समाज में, सोसाइटी में दिखा सकें, ऐसी चीज़ों को venus करता है रिप्रेजेंट। साथ ही venus represent करता है आपके कंफर्ट को, आपके लग्जरी को। आप जिस चीज़ से कंफर्टेबल हैं, जहाँ पे आप खुश हैं, हैप्पी हैं, आप समाज की जो भी मटेरियलिस्टिक चीज़ों को एंजॉय कर सकते हैं, ऐसे चीज़ों को venus कर, करता है represent. Luxury car, luxury home, hi fi lifestyle, इस चीज़ों को venus करता है रिप्रेजेंट। साथ ही venus represent करता है all sort of materialistic thing को, और venus represent करता है आपके सेक्सुअल लाइफ को, क्योंकि venus से हम देखते हैं कि आप कितने सेक्सुअल है, कितने नहीं है। साथ ही venus आपको ये भी रिप्रेजेंट करता है कि आप सेक्सुअली कितने एक्टिव हो, आप कितने पैशनेट हो, आप कितने रोमांटिक हो, आपका रोमांस, सारी चीज़ें हम venus से देखते हैं। दोस्तों पांचवा स्थान हमारी कुंडली में रिप्रेजेंट करता है क्रिएटिविटी को। तो दोस्तों हम जब कोई कार्य करते हैं और उसमें आउट ऑफ the box कार्य करते हैं, क्रिएटिविटी पैशन से करते हैं, तो हम पाँचवें स्थान से देखते हैं। साथ ही दोस्तों पांचवा स्थान रिप्रेजेंट करता है हमारे हायर एजुकेशन को, जो हम अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करते हैं, कितने स्मार्टली करते हैं, कितने अच्छे से करते हैं, उसमें कोई गैप है नहीं है, ये सब हम पाँचवें स्थान से देखते हैं। साथ ही दोस्तों हम अपने लव अफेयर्स, अपने फन, एंटरटेनमेंट, ये सारी चीज़ें भी हम पाँचवें स्थान से देखते हैं। पाँचवें स्थान से हम देखते हैं कि हमारे लाइफ में बच्चे का सुख है कि नहीं, चाइल्ड बर्थ, चाइल्ड का सुख है कि नहीं आफ्टर मैरिज, ये हम पाँचवें स्थान से देखते हैं। दोस्तों साथ ही पाँचवें स्थान से हम देखते हैं कि हमारा स्पेकुलेशन बिजनेस में किस तरह का भाग्य होगा, हम स्पेकुलेशन बिजनेस में पैसा कमा पाएंगे या नहीं कमा पाएंगे, यानी कि स्पेशली गैम्बलिंग, जुआ, stock market में हमारा कितना होल्ड होगा, हम कितना पैसे कमा पाएंगे या पैसे लॉस कर देंगे, ये सब चीज़ें हम पाँचवें स्थान से देखते हैं। दोस्तों पाँचवा स्थान हाउस होता है क्रिएटिविटी का, पैशन का, लव का, फन का और एंटरटेनमेंट का। और जब पाँचवें स्थान में venus यानी कि पैशन, ब्यूटी, लग्जरी और आर्ट का कारक, रोमांस का कारक आता है पाँचवें स्थान पे, तो ऐसे जातक की जो स्पाउस होते हैं वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होते हैं। मतलब ये लोग की जो गिफ्टेड होते हैं कि अगर पाँचवें स्थान पे आपका venus है और अच्छी पोजीशन पे है तो आपके जो स्पाउस होंगे वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होंगे, काफ़ी अट्रैक्टिव होंगे, काफ़ी पैशनेट होंगे और ये आपके, आप कह सकते हैं कि लोग उनकी काफ़ी तारीफ़ करेंगे कि आपके जो स्पाउस है काफ़ी गुड लुकिंग, अट्रैक्टिव और ब्यूटीफुल हैं।
तो ये दोस्तों एक अच्छा योग है Beautiful spouse मिलने का किसी भी जातक की कुंडली में। दोस्तों जब Venus आपके कुंडली के पाँचवें स्थान पे आता है तो साथ ही दोस्तों ये भी ऑब्जर्व किया गया कि ऐसे जातक अपने जीवन में जो शादी करते हैं वो अपने मनपसंद के स्पाउस से ही करते हैं, यानी कि वो लोग या तो पहले बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड रहेंगे, बाद में अपना मैरिज को में कन्वर्ट करेंगे। आप कह सकते हैं दोस्तों एक तरह का लव मैरिज योग है जहाँ पे जातक अपनी चॉइस के लड़की या लड़के से शादी करता है और ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन होता है कि ऐसे जातक शादी करेंगे तो आपकी मनपसंद की ही लड़की या लड़के से करेंगे, अदरवाइज़ अगर उनका मैरिज होगा बिना उनकी मनपसंद के लड़के या लड़की से तो वो सस्टेन नहीं करेगा। तो दोस्तों ये एक स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशन है लव मैरिज का, और या आप कह सकते हैं कि मनपसंद अपनी मनपसंद की लड़की से शादी करने का। साथ ही दोस्तों बॉयज़ की कुंडली में यानी मेल जातक की कुंडली में ये भी देखा गया है कि ये लोग अपने स्पाउस से जो मिलते हैं या तो किसी एंटरटेनमेंट वाले एरिया में मिलेंगे, या आप कह सकते हैं कि किसी स्पोर्ट्स इवेंट पे या किसी एंटरटेनमेंट इवेंट पे गए हैं वहाँ पे मिलेंगे, या ये लोग मॉल्स में मिलते हैं अपने स्पाउस से, बाद में फिर उनका आगे जो रिलेशन बढ़ जाता है। दोस्तों जब पाँचवें स्थान में Venus आके बैठता है तो पांचवा स्थान डिफाइन करता है क्रिएटिविटी को और Venus डिफाइन करता है पैशन को। तो दोस्तों जब पैशन और क्रिएटिविटी मिक्स होता है तो ऐसे जातक अपने लाइफ में अपने करियर में बहुत ज़्यादा अच्छा करते हैं, बहुत फेमस होते हैं, बहुत ही टैलेंटेड होते हैं। लेकिन अगर इनके पास से इन्हें कोई कार्य दे आप जो डेली वर्क डेली रूटीन वाला कार्य है तो ये नहीं करेंगे, इन्हें वो कर नहीं पाएंगे और लाइफ में हो जाएंगे अनसक्सेसफुल। बट अगर आप उन्हें ऐसा कोई कार्य देते हैं जिसमें क्रिएटिविटी चाहिए, जिसमें हार्डवर्क चाहिए, पैशन चाहिए, तो ऐसे जातक बहुत ज़्यादा अच्छा अपने लाइफ में करते हैं। स्पेशली ऐसे जातक जो एक्टर होते हैं या फैशन डिज़ाइनर होते हैं, जो आर्टिस्ट होते हैं, ये लोग की कुंडली में ये बहुत स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशन होता है Venus पाँचवें स्थान पे, और ये बहुत स्ट्रांगली इस पे सक्सेसफुल होते हैं। और ये लोग as a artist, as a creative director, as a fashion designer अपने लाइफ में बहुत अच्छा करते हैं और बहुत सारे पैसे अर्न करते हैं, क्योंकि इसमें आपको हमेशा कुछ ना कुछ नया करना पड़ता है, कुछ ना कुछ नया सोचना पड़ता है, और ऐसे चीज़ करने के लिए Venus बहुत ज़्यादा माहिर होता है, क्योंकि उसके अंदर जो पैशन होता है बाकी किसी प्लैनेट में नहीं होता। दोस्तों पांचवा स्थान डिफाइन करता है स्पेकुलेशन को, और जब Venus पांचवें स्थान पर आके बैठता है तो ये एक स्ट्रॉन्ग योग आप कह सकते हैं देता है स्पेकुलेशन में सक्सेसफुल होने का, क्योंकि Venus डिफाइन करता है लग्जरी को, पैशन को, और Venus को सब कुछ बेस्ट चाहिए लाइफ में। तो जब आपको लाइफ में सब कुछ बेस्ट चाहिए उसके लिए आपको बहुत सारे पैसे चाहिए। और Venus साथ ही डिफाइन करता है अनसर्टेनिटी को, some sometime up sometime down, आप कर सकते नहीं प्रेडिक्ट। तो दोस्तों Venus अगर उच्च का है, अच्छी पोजीशन पे है और पाँचवें स्थान की पोजीशन अच्छी है और ग्यारहवें स्थान की पोजीशन अच्छी है, तो ऐसे जातक stock market में बहुत ज़्यादा अच्छा करते हैं, ये बहुत ज़्यादा पैसे अर्न कर सकते हैं दोस्तों, रातों रात ये अमीर हो सकते हैं। stock market, गैम्बलिंग, कहीं पे भी इनका जो जो इनका जो योग बनता है, इनसे अच्छा योग बन सकता नहीं है दोस्तों। और इसमें ये लोग इस तरह की चीज़ों में काफ़ी क्रिएटिवली काम करते हैं, समझ के चीज़ों को करते हैं और काफ़ी पैसे अर्न करते हैं। तो ये एक बेस्ट प्लेसमेंट है अगर आपका बिना स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे है और आप stock market में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो। दोस्तों, पांचवा स्थान डिफाइन करता है चाइल्ड को, और जब Venus पाँचवें स्थान पर आके बैठता है तो ऐसे ज़्यादा बच्चों से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। बच्चों के लिए इनका जो इनका जो नेचर होता है, जो स्वभाव होता है, बहुत अच्छा होता है। इनसे अच्छा पेरेंट कोई बन सकता नहीं है, क्योंकि इनको पता होता है बच्चों की की लाइफ में बच्चों को क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, और बच्चों से किस तरह बिहेव करना है, बच्चों से किस तरह से बातें करना है। तो इनके बच्चे काफ़ी लकी होते हैं क्योंकि उनको इन इनके तरह के पेरेंट्स मिलते हैं, क्योंकि venus in fifth house वाले पेरेंट्स जो होते हैं बहुत ही ज़्यादा शांत और लीनिएंट होते हैं बच्चों को लेके, और बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा हैप्पी होते हैं। और इनके लिए अच्छा होता है दोस्तों कि जब जब ये बच्चों से मिलते हैं या बच्चों से इंटरेक्ट करते हैं किसी बच्चों से, तो इनका जो मेंटल प्रेशर होता है, जो मेंटल प्रॉब्लम होता है, वो रिलीज़ हो जाता है और दे फील वेरी हैप्पी। दोस्तों, जब Venus पाँचवें स्थान पर बैठता है तो उसकी सातवीं दृष्टि ग्यारहवें स्थान पर पड़ती है, और ग्यारहवां स्थान डिफाइन करता है आपके सोशल सर्कल्स को, ग्यारहवां स्थान डिफाइन करता है गेन को, मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम को, आपके एल्डर सिबलिंग को, आपके फ्रेंड्स को। तो दोस्तों, Venus की जैसे पर्सनालिटी, जो लोग जिसे फेम में रहना पसंद है, जिसे अच्छा दिखना पसंद है, ऐसे जातक जब सोशल भी जाते हैं तो ऐसे जातक के बहुत सारे फ्रेंड्स होते हैं। अगर बॉयज़ हैं तो इनके बहुत ज़्यादा गर्ल्स एज अ फ्रेंड होती हैं, और इनकी जो सोसाइटी होती है, कम्युनिटी होती है, जो उनके फ्रेंड सर्कल होते हैं, बहुत ही वास्ट होता है। तो इनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है अपने फ्रेंड सर्कल से, अपने दोस्तों में। लेकिन दोस्तों वहीं अगर Venus की पोजीशन ख़राब है, अच्छी पोजीशन पर नहीं है, तो दोस्तों ऐसे जातक के जो बहुत सारे फ्रेंड बनते हैं, बट ऐसे फ्रेंड बनते हैं जो अच्छे रास्ते पे चलते नहीं, ख़राब रास्ते पे चलते हैं, और इसकी वजह से इनको बहुत सारे ख़राब चीज़ों का, बहुत ख़राब आदतों का सामना करना पड़ सकता है, जो इनके फ्यूचर के लिए अच्छा नहीं होता है, जो इनके हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। लेकिन अगर अच्छी पोजीशन पे है तो इनके एक स्ट्रॉन्ग बड़े अच्छे फ्रेंड्स ग्रुप होते हैं जो इनके लिए बहुत बेनिफिशियल होते हैं करियर वाइज। दोस्तों, ये था मेरा analysis venus in fifth house. अगर आपको ये video पसंद आया है तो लाइक कीजिए, comment कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। धन्यवाद।